अगर आपके शरीर में पानी जमा होने की समस्या होने लग जाती है, जिसको Water Retention बोलते हैं, अगर आपके शरीर में पानी ज़्यादा जमा होगा तो आपको उसकी वजह से क्या-क्या दिक्कतें हो सकती है, क्या-क्या आपको तकलीफों का सामना करना पड़ सकता है, क्या-क्या symptoms आपके नज़र आएंगे और ये कंडीशन आपके साथ क्यों बनती है और इसका सही तरीके से क्या समाधान हो सकता है, होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें कैसे हेल्प कर सकती है, इसी की जानकारी देंगे। तो इस वीडियो के साथ आप जरूर बने रहिएगा। मैं हूं डॉक्टर रामदेव लामोरिया, एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Paras Homeopathy में। फ्रेंड्स, कई बार देखा यह जाता है कि हमारे शरीर के अंदर अलग-अलग पार्ट्स में सूजन आने लग जाती है। सूजन आते ही हमारा दिमाग ये जा, नज़र जाती है कि कहीं आपके किस ऑर्गन में दिक्कत है, कहीं क्या दिक्कत हो रही है। आपके जो शरीर के अंदर जो पानी की मात्रा होती है, हमारी बॉडी के अंदर नॉर्मली जो वाटर कंटेंट है वो है सेवेंटी परसेंट, इसके अलावा थर्टी परसेंट बॉडी के एक्स्ट्रा जो कंटेंट्स होते हैं वो होते हैं। तो इसमें सेवेंटी परसेंट को हमारी बॉडी किस तरीके से बैलेंस रखती है, यानी कि जो हम वाटर इंटेक करते हैं उसको किस रेशियो में बाहर निकालती है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी के अंदर वाटर बैलेंस बना रहता है और हम एक बॉडी, बॉडी के अंदर एक पूरी तरीके से बैलेंस रहता है, यानी कहीं आपको सूजन नहीं आती। लेकिन यही वाटर आपका जो है इंटेक अगर आपका ज़्यादा हो गया या आपका आउटपुट ज़्यादा, सॉरी कम जा रहा है, तो आपको ये वाटर पानी शरीर में जमा होने की वजह से दिक्कतें होने लग जाती है। तो यही कंडीशन होती है Water Retention की। और ये कंडीशन अलग-अलग ऑर्गन्स के अंदर भी कई बार देखी जाती है। जैसे आपकी किडनी के अंदर पानी जमा हो गया, जिसको हम हाइड्रोनेफ्रोसिस बोलते हैं, कि आपके यूरिन बाहर प्रॉपर तरीके से नहीं निकल पा रहा है, आपको पसीना कम आ पा रहा है, या आपके पेट के अंदर पानी भर गया जिसको असाइटिस बोलते हैं, आपके लंग्स के अंदर पानी भर गया तो उसको हम बोलते हैं प्लूरल इफ्यूजन या हाइड्रोथोरेक्स बोलते हैं। तो ये जो कंडीशंस डेवलप होती है, किसी के दिमाग में पानी भर जाता है, बच्चों के अंदर कई बार देखा हाइड्रोसिफिलस की कंडीशन हो जाती है। तो ये जो कंडीशन डेवलप होती है, ये पर्टिकुलर ऑर्गन्स के अंदर किसी कारणवश वो वाटर आपका जो बाहर निकलना चाहिए वो प्रॉपर रेशियो में बाहर नहीं जा पाता है और वहाँ जमा होने के कारण वहाँ पर swelling डेवलप होने लग जाती है, सूजन आने लग जाती है। तो जनरली हम, अ, लोगों में देखते हैं, पेशेंट्स में देखते हैं कि पैरों के अंदर कई बार सूजन आने लग जाती है। आपके जो एंकल होते हैं, टखने होते हैं, टखनों के आसपास सूजन बनने लग जाती है, पैरों में सूजन आने लग जाती है। ये जनरल symptoms होते हैं कि आपकी बॉडी के अंदर कहीं ना कहीं कोई दिक्कत चल रही है। अब बात करते हैं कि अगर आपको Water Retention की शिकायत है, पानी में अगर, सॉरी बॉडी के अंदर पानी आपका जमा हो रहा है, तो उसके कारण आप उसके कारण को जानना बहुत ज़रूरी है कि क्या कारण है इसका। आपके कहीं कोई कार्डियक प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई रीनल प्रॉब्लम तो नहीं है, आपको कोई लीवर में दिक्कत तो नहीं है, आपके, आपके लंग्स में कहीं दिक्कत तो नहीं है, आपके ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम या लिम्फेटिक सिस्टम में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही जिसकी वजह से प्रॉपर सर्कुलेशन नहीं हो पा रहा उसका। तो इसके, इसको कारणों को जानना आप इन्वेस्टिगेशन के माध्यम से जान सकते हैं। अगर आपको Water Retention की शिकायत लंबे समय से है, कई बार हम लंबे समय तक खड़े रहते हैं या पैर लटका के बैठते हैं तो भी सूजन आ जाती है, लेकिन ये सूजन आपकी मूवमेंट करने से वापस ठीक हो जाती है, तो आपको ज़्यादा डरने की आवश्यकता नहीं। लेकिन कई बार आपके पैरों में लगातार सूजन बनी रहती है, चेहरे पे सूजन बनी रहती है, आपके पेट पे सूजन बनी रहती है, वहाँ आपको इन्वेस्टिगेशन या जांचें करवाने की आवश्यकता होती है। तो वहाँ आपको उसको कारण को पहचानना जरूरी है कि क्यों आपके पैरों में अंदर या शरीर में सूजन आ रही है।
तो उसके लिए आप नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श करें, वो जो भी इन्वेस्टिगेशन आपको सजेस्ट करते हैं उनको आप करवाइएगा, उसका प्रॉपर तरीके से डायग्नोसिस करके उसके बाद ही ट्रीटमेंट करवाएं। अदरवाइज ये चीज़ छोटी सी चीज़ है आपके लिए काफ़ी घातक हो सकती है, आपकी लाइफ थ्रेटनिंग आपको आपके लिए हो सकती है। अब बात करते हैं कि अगर नॉर्मल जनरल कंडीशन है उसके अंदर होम्योपैथिक मेडिसिन कैसे हेल्प कर सकती है, कौन सी कंडीशन में आप कौन सी मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे बेस्ट मेडिसिन में आती है दोस्तों एपोसाइनम कैन. एपोसाइनम कैन के अंदर क्या होता है, या तो आपका यूरिन आउटपुट कम हो जाता है या आपको पसीना आना ही बंद हो जाता है किसी भी सिस्टम डिफेक्ट की वजह से, तो उस कंडीशन में आपके बॉडी में swelling आ रही है तो उसमें आप तुरंत राहत देने वाली मेडिसिन है एपोसाइनम कैन. इसमें आपको रीनल प्रॉब्लम की वजह से भी हो सकता है, आपको कार्डिक प्रॉब्लम की वजह से हो सकता है, किसी भी वजह से अगर Water Retention है तो उसके अंदर ये मेडिसिन आपकी हेल्प कर सकती है। सेकेंड जो मेडिसिन है दोस्तों वो है एपिस्मेल। एपिस्मेल सॉरी एपिस्मेल तो आपकी है ही है मेडिसिन। इसमें एपिस्मेल की कंडीशन क्या होती है, आपकी आंखों के अंदर सूजन आने लग जाती है, तो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी के अंदर कोई दिक्कत चल रही है, कोई ऐसा आपके कुछ खान पान में ऐसी चीज़ें आ जाती हैं तो भी आपके swelling आंखें आपकी आंखों की पफीनेस नज़र आने लग जाती है, तो इसमें आप एपिस्मेल का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक मेडिसिन और बताना चाहूँगा, वो है दोस्तों आपकी एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड की क्या कंडीशन है, जब आपका डाइजेशन सिस्टम अगर डिफेक्ट आने लग जाता है, डाइजेशन आपका प्रॉपर नहीं होता है, उसकी वजह से अगर Water Retention होने लग जाता है, इसके साथ साथ में आपको एनीमिया की शिकायत होने लग जाती है। जिन लोगों को खून की कमी होती है तो उनके अंदर भी ये दिक्कतें आती है, या जो लोग विटामिन डेफिशिएंसी या प्रोटीन डेफिशिएंसी की वजह से दिक्कतें आती हैं डाइजेशन के अल्टीमेट रिजल्ट के थ्रू, तो उनके अंदर भी एसिटिक एसिड सबसे बेस्ट मेडिसिन है। तो इस तरीके से आप बॉडी में होने वाली swelling या Water Retention को ठीक कर सकते हैं। तो आप इस चीज़ को नज़रअंदाज नहीं कीजिएगा, इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लीजिएगा और आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श कीजिएगा। आपको अगर समस्या है, आप हमारे से परामर्श आते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर से अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नई नई जानकारी वीडियोज़ के साथ। धन्यवाद फ्रेंड्स।